डिफेंस रिसर्च एंड डेवलोप्मेंट और्गिनाइजेशन ने शनिवार को देश में बनी होविस्तल तोप का ट्राइल किया है इस तोप की रेंज 48 किलो मिटर है इस समय सेना को 1880 अर्टीलरी गन की जरूरत है DRDO के मुताबिक यह तोप इस जरूरत को पूरा कर सकती है इसके बाद विदेश से तोपे मंगवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी फिल्ड ट्राइल के दुरान DRDO के साइंटिस्ट और प्रोजेक्ट के डारेक्टर शेलिंदर वी गड़े ने बताया कि यह गन सिस्टम अब तक भारत के सबसे बड़ी ताकत रही बफोर्स समेद दुनिया की किसी भी तोप से बहितर है इसमें काफी तेज माना जाने वाला इसराइल का गन सिस्टम भी शामिल है हम इस तोप का पशिक्षन चीन सीमा के पास सिक्किम और पाकिस्तान सीमा के पास पोखरण में कर चुके हैं वहां इससे दो हजार से जादा गोले दागे गए थे इन्हें दो प्राइविट कंपनियों भारत फोर्स और टाटा एडवांस सिस्टम्स लिम्टिंड ने बनाया है बताया तो यह भी जा रहा है कि भारते सेना को इस समय 1580 तोड तोपों के अलावा 114 धनुष तोपों की जरूरत है इस तरह सेना को कुल 1800 तोपे चाहिए यह गण सिस्टम जिस तरह से परफॉर्म कर रहा है उससे लगता है कि इसी से इन 1800 तोपों की जरूरत पूरी हो जाएगी यह तोप एक मिनट में पांच राउंड फायर कर सकती है दूसरी तोपों से इतनी देर में सिर्फ तीन फायर हो सकते है यह तोप 48 किलो मिटर तक वार करती है इस मामले में यह सबसे आगे है दुनिया में किसी तोप की फायरिंग रेंज इतनी नहीं है इस वज़े से युद की स्थिती में यह तोप दूश्मन हमले से बची रहेगी दूरी जादा होने की वज़े से दुश्मन हम तक नहीं पहुंच पाएंगे लेकिन हम उन्हें 48 किलो मिटर दूर से निशाना बना सकते हैं यह तोप एक मिनट में 5 राउंड फायर कर सकती है दूसरी तोपों से इतनी देर में सिर्फ तीन फायर होते हैं इसी रेंज में सबसे ज़्यादा 48 किलो मिटर है वो सौर्फ से सिर्फ 32 किलो मिटर तक फायर किया जा सकता है इसे तेजी से कहीं भी ले जाया जा सकता है यह बहुत भरोसे मंद और मजबूत है इसे मेंटेरेस की जरूत भी नहीं पड़ती ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बेल इकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुस्क्राइब करें थैन्ने वाल बंक्वेट एंटर्प्राइब